हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। मैं प्रेमचंद, मेरे यूट्यूब चैनल शिक्षा का प्रसार पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग डायरेक्शन जहां पर पिछली क्लास समाप्त हुई थी, आज उसी से स्टार्ट करेंगे। लेकिन आज जो है, आज हम लोग थोड़ा सा अलग पॉइंटों पर क्या करेंगे, नज़र डालेंगे। क्या कुछ अलग पॉइंटों पर क्या करेंगे, नज़र डालेंगे, और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो आप टाइप क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट कर सकते हैं। तो ये आपकी लगभग चौथी या पांचवी टाइप होगी। तो आप लोग टाइप क्या करते चलिए, डालते चलिए, जिससे कि आप भूले ना कौन सी टाइप है। तो हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं कौन सी टाइप नेक्स्ट। ओके, तो ये जैसे कि ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जो आपका डायरेक्शन चल रहा है अर्थात दिशा परीक्षण, दिशा परीक्षण, तो ये डायरेक्शन टेस्ट हो जाएगा परीक्षण। तो इसमें क्या है दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसमें आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज के बारे में थोड़ा सा ध्यान ध्यान देना है। अगर मान लीजिए कि आपकी पोजीशन लेफ्ट आ जाए तो उसको जस्ट राइट घुमाना है, यदि राइट आ जाए तो उसको जस्ट लेफ्ट घुमाना है। नहीं समझ में आ रहा है? मैं समझाता हूँ। देखिए, तो इसमें सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है क्लॉकवाइज, क्या क्लॉकवाइज, और दूसरा है हम कह सकते हैं anti clockwise. Okay, anti clockwise क्या होता है और क्लॉकवाइज क्या होता है? हम ये कहते हैं कि कोई घड़ी है, मान लो कि ये एक घड़ी है और ये बारह है, ये छः है, ये तीन है, ये नौ है, ये एक है, ये दो है, ये चार है, ये पाँच है, सात, आठ, दस, ग्यारह, यही है। तो अगर मैं ये कहता हूँ ऐसे आप चलेंगे, क्या ऐसे चलेंगे इस कदर, तो ये आपका क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा, अर्थात घड़ी की दिशा में। क्या, अर्थात घड़ी की दिशा में। अगर आप यही ऐसे चलेंगे इस प्रोसेस में, क्या इस प्रोसेस में यदि आप ऐसे चलेंगे तो ये क्या क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा, घड़ी के विपरीत दिशा कहलाएगी। क्या घड़ी के विपरीत दिशा कहलाएगी? ये आपको दो पॉइंट याद करना है और उसके बाद आपको क्या याद करना है, जैसे कि आपको यल यल मिले, क्या यल यल मिले तो हमेशा कट जाएगा, अर्थात क्या आएगा, जीरो आएगा, राइट। अगर आपको थ्री आर दिखाई दे तो ये पोजीशन किस में कन्वर्ट हो जाएगी, यल में हो जाएगी। ओके, अगर थ्री यल के रूप में दिखाई दी तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, आर में हो जाएगा। अगर फोर यल है तो उसका मान जीरो होगा, फोर आर है तो उसका मान क्या होगा, जीरो होगा। ये पांच बिंदु आपको याद करना है। पहला बिंदु यह ध्यान देना है कि यदि आपका पोजीशन लेफ्ट व राइट से मिला, लेफ्ट व राइट, अगर मान लीजिए कि आपसे कह दिया जाए फोर टाइम्स लेफ्ट घूमा और फाइव टाइम्स राइट घूमा। तो ये सेम तो है लेकिन संख्याएं भिन्न भिन्न हैं। वो चार बार घूम रहा है, ये पांच बार घूम रहा है। यदि यही चार चार बार होता तो हम काट देते, डायरेक्ट जीरो आ जाता, राइट। तो पहली पोजीशन आपको याद करना है, यदि लेफ्ट व राइट में आ जाए तो उसका मान जीरो आएगा, या राइट या लेफ्ट में आ जाए तो उसका मान भी क्या होगा, जीरो होगा। और थ्री आर बराबर क्या होगा, यल होगा, और थ्री यल बराबर क्या होगा, आर होगा, और फोर यल फोर आर बराबर क्या होगा, सभी जीरो होंगे। ये आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, इतना याद रहेगा तो आपको प्रश्न समझने में दिक्कत नहीं होगी। रफ किया जाए, चलिए। तो इसमें मान लीजिए कि मैं आपसे ये कहूँ, इसमें मान लीजिए कि आपसे मैं ये कहूँ कि ये जो थोड़ा सा पोजीशन है, ये थोड़ा सा पोजीशन है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मान लीजिए कि मैं आपसे ये कहूँ कि इसमें थोड़ा सा पोजीशनों में क्या है, परिवर्तन है, तो आप ये ध्यान दीजिएगा। जैसे कि आपसे ये कह दिया जाए, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। देखिए पहला प्रश्न मैं ये कहता हूँ, पहला प्रश्न, यदि दक्षिण पूर्व को, क्या दक्षिण पूर्व को, दक्षिण पूर्व को उत्तर कहूँ, दक्षिण पूर्व को उत्तर कहूँ, ओके, दक्षिण पूर्व को उत्तर कहूँ, तो पश्चिम को क्या, तो पश्चिम को क्या कहा जाएगा। ओके, यहाँ पर अगर मैं ये डायरेक्शन बनाऊं दोस्तों तो ये आप ध्यान दीजिएगा, बहुत नॉर्मल तरीके से इसको आप समझ सकते हैं। देखिए ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ यही है। अगर मैं इसमें देखूं तो ये एस ई है, ये एन ई है, ये क्या है, डब्ल्यू एन है, एन डब्ल्यू कर सकते हैं। ओके, क्या एन डब्ल्यू कर सकते हैं।
इसको एन डब्ल्यू ही करिए और ये एस डब्ल्यू हो जाएगा। इतनी बात क्लियर। तो इसमें ये बताया जा रहा है दोस्तों दक्षिण पूर्व, क्या दक्षिण पूर्व इसमें कहाँ है? ये है दक्षिण और पूर्व। दक्षिण पूर्व क्या कहा जाए? उत्तर कहा जाए। दक्षिण पूर्व क्या कहा जाए? उत्तर कहा जाए। अर्थात ये कह रहा है कि यहाँ से इसको क्या किया जाए, यहाँ पर घुमा दिया। ये क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है? ये एंटी क्लॉकवाइज है जो कि घड़ी की विपरीत दिशा को प्रदर्शित कर रहा है। और इसमें आप ये देख सकते हैं कितने कितने डिग्री घूम रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये 90 है और आधा इसका क्या होगा, 45 होगा। तो ये 45 हो गया, 45 और 90 कितना होगा, तो ये 135 होगा। क्या 135 होगा? और ये बताया है कि इसको मैं इस तरफ घुमा दिया, ध्यान दीजिएगा, दक्षिण पूर्व क्या कहा जा रहा है, उत्तर कर दिया जाए, तो मैंने उत्तर की ओर घुमा दिया। ओके, अब पश्चिम को क्या कहा जाएगा, तो इसको जस्ट आप क्या करिएगा, जस्ट आप इसको नॉर्मल रूप से जब इसमें आकलन को बोला जाए, क्या इसमें आकलन को, तो इसको हम हमेशा इस ओर से डिनोट करेंगे, इस ओर से। जैसा कि यहाँ पर ये बताया जाए उत्तर दक्षिण और पश्चिम क्या कहा जाए, उत्तर। तो यहाँ से देखेंगे क्या मिलेगा, यही तो मेरा मिलेगा। तो यहाँ से क्या मिलेगा, यहाँ से मेरा ये मिलेगा। और ये ध्यान दीजिएगा ये 90 घूम रहा है, पहले कितना घूमा था 135, तो ये हमारा इतना घूमेगा। ये 45 है, ये 90 है, तो 45 और 90 कितना होगा, 135 हो जाएगा। तो मेरा उत्तर क्या मिलेगा दोस्तों, मेरा उत्तर एन ई मिलेगा। क्या एन ई मिलेगा आंसर, यानी कि ये दक्षिण सॉरी उत्तर और पूर्व की दिशा मेरी प्राप्त होगी, उत्तर और पूर्व की दिशा मेरी प्राप्त होगी। इतनी बात क्लियर कि नहीं क्लियर हो गई? आगे चलें, चलिए। तो इसमें आप थोड़ा सा गौर करिएगा, ऐसे ही प्रश्न आपसे एग्जामिनर बहुत ही अधिक पूछेंगे। अब देखिए अब क्या कौन सा प्रश्न आएगा, मैं इसको रफ करता हूँ। बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न मैं बताऊंगा, आप लोग निश्चिंत रहिएगा दोस्तों। और किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो तो आप हमसे बता सकते हैं, निशा खातिर होकर के। अब देखिए मैं ये कहता हूँ कि ध्यान दीजिएगा, यदि पूर्व को, पूर्व दिशा को, पूर्व दिशा को, पूर्व दिशा को, क्या पूर्व दिशा को उत्तर कहा जाए, पूर्व, यदि पूर्व दिशा को उत्तर कहा जाए, पश्चिम को, पश्चिम को दक्षिण कहा जाए। तो बताइए कि उत्तर पश्चिम दिशा को क्या कहा जाए, क्या उत्तर पश्चिम दिशा को क्या कहा जाएगा? तो बताइए, क्या बताइए, उत्तर क्या, उत्तर पश्चिम को, उत्तर पश्चिम को क्या कहा जाएगा, क्या कहा जाएगा? ओके, तो इसके आगे देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कड़ी है और यहाँ पर आप ये ध्यान दे सकते हैं कि इसमें सबसे बड़ी चीज़ और बड़ी सबसे पहचान इसमें क्या है, आपको चार दिशा मिली है, एक ईस्ट है, दूसरा वेस्ट है, तीसरा नॉर्थ है, चौथा साउथ है। इतना आपको मिला है। और इसमें बताया जा रहा है पूर्व दिशा को क्या, पूर्व दिशा को उत्तर कहा जाए, पूर्व दिशा को क्या कहा जाए, उत्तर। कितना घूमा दोस्तों, ये आपका 90 घूमा, क्या 90 घूमा। पूर्व दिशा को उत्तर कहा जाए, किस दिशा में घूम रहा है, ये एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहा है दोस्तों। पूर्व दिशा को उत्तर कहा जाए, पश्चिम को क्या, पश्चिम को दक्षिण कहा जाए, यानी कि ये ऐसे घुमा, पश्चिम को दक्षिण कहा जाए। तो ये बताइए कि पश्चिम, उत्तर पश्चिम को क्या कहा जाएगा। उत्तर और पश्चिम को बोला जा रहा है, क्या उत्तर और पश्चिम को बोला जा रहा है दोस्तों। और यहाँ पर आप तो नॉर्मल तरीके से ये बता सकते हैं कि उत्तर पश्चिम को क्या कहा जाए। उत्तर पश्चिम कहीं पास है, ये है, ये मेरा उत्तर और पश्चिम है, इसको क्या बोला जाएगा। तो यहाँ से ये 45 आया, राइट, हर बार कितना घूम रहा है, 90, तो ये भी 90 घूमेगा, तो ये 45, तो 45 45 कितना होगा दोस्तों, 90 हो जाएगा। और इसके बीच में क्या है, डब्लू और यस के बीच में है, अर्थात इसका उत्तर आएगा पश्चिम दक्षिण। ओके, अगर ऑप्शन में ये नहीं दिखा तो ये गलत है, ये वाकई में गलत है। सही क्या होगा, पहले मैंने आपको क्या बताया, पहले दक्षिण होगा बाद में पश्चिम होगा।
पहले दक्षिण होगा, बाद में क्या होगा, पश्चिम होगा। मैं आपको एक बार नहीं कई बार बता रहा हूं कि जो दिशा है हमेशा मूल दिशाओं से उप दिशाओं का निर्माण किया जाता है। मूल दिशाओं से उप दिशाओं का निर्माण किया जाता है। सेम कंडीशन सेम रूल यही लगाई जा रही है और इसमें किसी प्रकार कोई भी परिवर्तन नहीं है, कोई भी परिवर्तन नहीं है। अब देखिए वेस्ट क्वेश्चन कौन सा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, अब इसको गौर से पढ़िएगा और यदि इसको आप पढ़ लिए तो मेरे ख्याल से आप प्रत्येक प्रश्नों को हल कर सकते हैं। क्या प्रत्येक प्रश्नों को आप हल कर सकते हैं दोस्तों, और इसमें किसी भी प्रकार कोई वो त्रुटियां नहीं होनी चाहिए। अब देखिए लंबा प्रश्न है लेकिन इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए प्रश्न क्या है, प्रश्न क्या है उसको आप थोड़ा गौर करिएगा, थोड़ा सा यहाँ आप नज़र करिएगा, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। एक व्यक्ति का मुख, एक व्यक्ति का मुख दक्षिण, एक व्यक्ति का मुख दक्षिण पश्चिम की दिशा की ओर है, दक्षिण पश्चिम की पश्चिम, दक्षिण पश्चिम की दिशा की ओर है, दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर है, ये सुटेबल है। ओके, फिर उसके बाद देखिएगा वह 90 डिग्री घड़ी की विपरीत, क्या घड़ी के विपरीत दिशा में, घड़ी के विपरीत दिशा में 135 डिग्री घूमता है। कितना? 135 डिग्री घूमता है, विपरीत दिशा में 135 डिग्री घड़ी की दिशा में घूमता है। ये देखिए जो बताया जा रहा है 135 डिग्री, फिर उसके बाद क्या प्रोसेस बताया जा रहा है, ये बताया जा रहा है कि ये जो 90 डिग्री है घड़ी के विपरीत दिशा में, दिशा में 135 डिग्री घड़ी की दिशा में, घड़ी की दिशा में, घड़ी की दिशा में घूम जाता है।
तो फिर 180 डिग्री घड़ी के विपरीत दिशा में घूमता है। तो वह किस दिशा में, किस दिशा में होगा? ओके, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसे ही प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और यदि आप ऐसे प्रश्न सॉल्व कर लिए तो मेरे ख्याल से सभी प्रश्नों का आप उत्तर दे सकते हैं और उत्तर देने में क्या है, सक्षम है, ये ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग समझने चलने देखिएगा। अब ऐसे प्रश्न देखिएगा कि ये प्रश्न जो है इसको कैसे किया जाता है। देखिए, एक व्यक्ति का मुख दक्षिण पश्चिम की दिशा की ओर है, दक्षिण पश्चिम की दिशा की ओर है। हम एक छोटा सा डायग्राम बना लेते हैं। यह है, आपको कलर समझ में आ रहा है कौन सा कलर है, दिखाई भी दे रहा है जहाँ तक। अब देखिए, ये मेरा ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया। एक व्यक्ति का मुख दक्षिण पश्चिम की दिशा की ओर है, तो यहाँ पर हम लोग पहले नाम लिख लेते हैं, S E N E N W और चौथा क्या है, एस डब्ल्यू। एक व्यक्ति का मुख दक्षिण पश्चिम की दिशा में है, दक्षिण पश्चिम यानी कि ये दक्षिण और पश्चिम की दिशा में है, दक्षिण पश्चिम की दिशा में है। ओके, वह 90 डिग्री घड़ी के विपरीत दिशा में घूमता है, 90 डिग्री घड़ी के विपरीत में 135 डिग्री घड़ी की दिशा में। हम ये कहते हैं कि यहाँ से यहाँ तक कितना है, 45, और यहाँ से यहाँ तक क्या, 45, कुल कितना हो गया, 90 हुआ। अर्थात यहाँ से ये क्या होगा, घड़ी के विपरीत, अर्थात ऐसे चलेगा तो एंटी क्लॉकवाइज होगा, ऐसे चलेगा क्लॉकवाइज होगा। तो ये यहाँ पर रुक गया, यहाँ पर आकर क्या हो गया, रुक गया। घड़ी की विपरीत दिशा में 90 डिग्री घुमा, फिर 135 डिग्री घड़ी की दिशा में, यहीं से ही ये 90 था, ये 45, 45 90 कितना होगा, 135 हुआ। ये यहाँ पर आकर रुक गया 135 डिग्री घूमने के बाद, 135 डिग्री घूमने के बाद ये यहाँ का पर आकर रुक गया। तो ये यहाँ पर आकर रुक गया किसमें, पश्चिम की दिशा में। क्या पश्चिम की दिशा में रुका?
तो फिर 180 डिग्री घड़ी के विपरीत दिशा में घूमता है। यहीं से घुमाना है आपको, घड़ी के विपरीत दिशा में 180 डिग्री। देखिए यहाँ से 90 और यहाँ से 90, यानी 45 45 90, 45 45 90, 90 90 कितना हो गया 180। तो यहाँ से घुमा दीजिए, ये यहाँ पर आकर रुक गया 180 डिग्री। ओके, 180 डिग्री तो घूम गया। विपरीत दिशा में घड़ी के यानी कि एंटी क्लॉकवाइज घूमा तो वह किस दिशा में अपने आप को पाएगा, यानी कि वो किस दिशा में है, किस दिशा में है दोस्तों, पूर्व की दिशा में है। आंसर आपका हो जाएगा। इतनी बात क्लियर। देखिए ऐसे प्रश्न यदि आप नहीं कर सकते तो ये तो गलत है, ये तो मैं कहता हूँ भरपूर और पूरी तरह से क्या है, गलत है, क्योंकि इसको आपको करना होगा। ऐसे प्रश्न यदि आप नहीं करेंगे तो ये आपको मेरिट से क्या करेगा, आपको मेरिट से हटा देगा। ऐसे प्रश्न ही आपसे पूछे जाते हैं। ओके, चलिए अगर मैं यहीं पर एक प्रश्न कहूँ और ये कहूँ कि आप लोग लिखिएगा और करिएगा, मैं बोलने जा रहा हूँ। लिखिए, सोहन, क्या सोहन उत्तर पूर्व की दिशा की ओर मुख करके खड़ा है। सोहन उत्तर पश्चिम, सॉरी उत्तर और पूर्व की दिशा की ओर मुख करके क्या है, खड़ा है, और वह उत्तर और पूर्व दिशा से साढ़े बाईस डिग्री, क्या साढ़े बाईस डिग्री, साढ़े बाईस डिग्री अपने बाएं घूमता है, साढ़े बाईस डिग्री अपने बाएं घूमता है तथा पुनः वहां से अपने दाईं ओर, क्या अपने दाईं ओर साढ़े बासठ डिग्री घूमता है, साढ़े बासठ डिग्री, तथा वहां से वह एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज दो हज़ार, सॉरी, दो सौ चालीस डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज 240 डिग्री घूमता है। तो प्रारंभ बिंदु से अंत बिंदु को दर्शाते वक्त प्रारंभ बिंदु किस दिशा में है, यानी कि अंत से हमको ये बताना है कि प्रारंभ बिंदु मेरा किस दिशा की ओर है। और एक क्वेश्चन लिखिएगा, मैं कई क्वेश्चन बोल देता हूँ, आप लोग लिखते रहिए और ना समझ में आए तो आप लोग बताइएगा। और दूसरा प्रश्न लिखिए, रमेश उत्तर की ओर मुख करके खड़ा है और वह अपने बाएं अर्थात क्लॉक वाइज में 135 डिग्री घूमता है। क्या 135 डिग्री घूमता है? तथा वहाँ से पुनः वह अपने क्लॉकवाइज दिशा में 45 डिग्री घूमता है, 45 डिग्री घूमता है तथा वहाँ से वह एंटी क्लॉकवाइज 240 डिग्री घूमता है। तो वहाँ से वह 15 किलोमीटर उत्तर की दिशा की ओर चलता है। तो बताइए वह किस दिशा की ओर दर्शा रहा है, किस दिशा की ओर दर्शा रहा है? तो ये आप करिएगा। देखिए ऐसे ही प्रश्न जब आप करेंगे तभी आपको एक्सपीरियंस होगा। क्या तभी आपको एक्सपीरियंस होगा। और रही बात, अभी मैंने ये कहा कि जो पोजीशन है लेफ्ट व राइट, लेफ्ट व राइट, लेफ्ट व राइट, कैसे प्लस होगा कैसे माइनस होगा, ये तो मैंने आपको बताया, एक बार नहीं कई बार बताया। और उससे संबंधित मैंने अभी प्रश्न करवाया नहीं, लेफ्ट व राइट पोजीशन पर अभी मैंने करवाया नहीं, क्या होगा उसको मैं आपको आने वाले क्लासों में बताऊंगा। इसलिए ये जो प्रश्न है दोस्तों, ऐसे ही प्रश्न एक नहीं दो नहीं कई बार प्रश्न ये पूछे जा चुके हैं एग्जामों में। यदि आप ऐसा प्रश्न नहीं कर पाएंगे तो आप मेरे ख्याल से आप उस रैंक में नहीं आ सकते जिस रैंक में आप स्वयं सोच रहे हैं और स्वयं आपको उस रैंक में पाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये तो रही आपको मैंने दिशा पर आधारित व एंगल साथ में मैंने बताया। अब इसके बाद हम लोग आने वाले क्लासों में कुछ अलग डिफरेंट सोचेंगे, ओके, और डिफरेंट प्रश्न लेकर के आएंगे। और यदि मेरी क्लास आपको पसंद आ रही है दोस्तों तो मेरी क्लास को आप अधिक से अधिक क्या करिए, शेयर करिए। और वहाँ पर भी कोई समस्या हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो मैं आपके साथ हूँ, आप मेरे साथ हैं, तो इसके आधार पर हम लोग कई टॉपिकों को क्या कर सकते हैं, समाप्त कर सकते हैं। आगे भी कई टॉपिकों को समाप्त करेंगे। तो दोस्तों यदि मेरी क्लास पसंद आ रही है तो मेरी क्लास को अधिक से अधिक क्या करिए, अपने ग्रुपों में शेयर करिए। जितने भी ऐप हैं, हैं उनमें शेयर करिए यदि शेयर हो सके, नहीं तो कोई बात नहीं, आप सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि सबसे पहले मेरी क्लास के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। ओके दोस्तों, तो आज हम लोग अपनी क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you, thank you very much, धन्यवाद दोस्तों।